Bracelet हाथ की खूबसूरती बढ़ाने के लिए पहनते हैं। हम इस अध्याय में ऐसे Bracelet बनाने के बारे में सीखेंगे जिसे पुरुष और महिलाएँ दोनों पहन सकते हैं। इस अध्याय के अंत में आप जान लेंगे Bracelet बनाने के लिए क्या-क्या सामान और साधन की आवश्यकता होती है, Bracelet बनाने का तरीका क्या है। Bracelet बनाने के लिए चार छेद वाले कुंदन, प्लास्टिक मोती, इलास्टिक धागा और कैंची को इकट्ठा कीजिए। कैंची का उपयोग करके इलास्टिक धागे को आवश्यक लंबाई में काटिए। अब चार छेद वाले कुंदन को कटे हुए इलास्टिक धागे के साथ जोड़ दीजिए। इलास्टिक धागे के दोनों सिरों को कुंदन के चारों छेदों में से पिरोएँ। उसके बाद एक प्लास्टिक मोती को इलास्टिक धागे के दोनों सिरों में से पिरोएँ। फिर चार छेद वाले कुंदन को दोबारा पिरोएँ। उसके बाद चार छेद वाले कुंदन और मोती को बारी बारी से पिरोएँ।
Bracelet को आवश्यक अनुसार लंबाई में पिरोने के बाद इलास्टिक धागे को कुंदन के चारों छेद में से पिरोकर बाँध दीजिए। बांधने के बाद धागे के दोनों सिरों को अगले दो मोतियों में से अंदर डाल दीजिए।
फिर बचे हुए इलास्टिक धागे को कैंची से काट दीजिए। हम इलास्टिक धागे को मोती के छेद में से बाहर इसलिए लाते हैं ताकि इलास्टिक धागे को हम बांधने के बाद खोल ना सकें। अब जब आपने bracelet बनाने का तरीका जान लिया है तो आप अपनी इच्छानुसार बहुत से मोतियों और कुंदन का प्रयोग करके अलग अलग डिज़ाइन के खूबसूरत bracelet बना सकते हैं। आशा है कि आपको यह व्याख्यान पसंद आया। धन्यवाद।